यादव के इस्तीफे को लेकर बिहार में राजनीतिक घमासान चरम पर है। आरजेडी की बैठक के बाद एक बार फिर से आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव ने यह साफ कर दिया कि तेजस्वी इस्तीफा नहीं देंगे। इस मामले पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ हैं बीजेपी के सांसद अश्विनी चौबे। सर, पहली प्रतिक्रिया क्या है? अब आरजेडी की बैठक हुई और लालू यादव ने एक बार फिर से वही पुराना स्टैंड दोहराया कि तेजस्वी इस्तीफा नहीं देंगे।
देखिए, लालू प्रसाद ने ये जो भी क्लियर किया है, ये पूरे बिहार को सत्यानाश में ले जा, ले जाना चाहते हैं। ये भ्रष्टाचार परिवार से उठ करके पूरे समाज में जो व्याप्त भ्रष्टाचार को और फैलाना चाहते हैं, व्याप्त बनाना चाहते हैं। एक बिहार का डिप्टी सीएम सरकार में मुख्यमंत्री के उप मुख्यमंत्री के रूप में विराजमान है और उसके बावजूद भी इस्तीफा नहीं देंगे तो ये चोरी और सीना जोरी ये लोकतंत्र में कदापि उचित नहीं है। लोकतंत्र की मर्यादा को समाप्त कर रहे हैं।
तेजस्वी का इस्तीफा नहीं होता है तो जो नीतीश कुमार का एक जो इमेज की बात होती है पॉलिटिक्स में कि सुशासन बाबू हैं, मिस्टर क्लीन है, आपको लगता है कि और बीजेपी ने सर आप लोगों ने अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर तेजस्वी का इस्तीफा नहीं होगा तो हम विधानसभा का सत्र नहीं चलने देंगे, तो आपको क्या लग रहा है कितनी मुश्किलें उनके सामने आ सकती है अगर तेजस्वी का इस्तीफा नहीं होता है?
मुझे लगता है कि पूरे देश की में और दुनिया देख रही है, ये नीतीश कुमार जी जीरो टॉलरेंस कहलाने वाले और जो अपने को कहते हैं कि भ्रष्टाचार के मामले में जीरो टॉलरेंस है, ये साफ होते जा रहा है। धीरे धीरे ये पर्दा हट रहा है। भ्रष्टाचार के गोद में बैठे हुए हैं, इनको हिम्मत नहीं है, घुटना टेक चुके हैं। अगर हिम्मत है तो हिम्मत करके देखें, इस्तीफा ले, बर्खास्त करें।
एक आखिरी सवाल, क्या जब सर आप लोगों ने स्टैंड साफ कर दिया कि भाई अगर इस्तीफा नहीं होगा तो हम सेशन नहीं चलने देंगे, तो आपको लगता है कि अगर तेजस्वी का इस्तीफा शुक्रवार तक नहीं होता है, शुरुआत होने से पहले जैसे संकेत मिल रहे हैं, तो बीजेपी जो भारतीय जनता पार्टी वो सदन में सरकार के खिलाफ जो है वो हंगामा करेगी?
निश्चित रूप से हंगामा की बात नहीं, लोकतंत्र बचाने की बात है। ये लो हंगामा, इस मुद्दे पर हंगामा की बात नहीं है। हम तो बिहार की जनता को एकबद्ध करके, एकजुट करके हम विधानसभा से लेकर के सड़क पर संघर्ष करेंगे।
सांसद अश्विनी कुमार चौबे और उनका साफ तौर से कहना है कि अगर तेजस्वी यादव का इस्तीफा नहीं होता है तो बिहार को बचाने के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए जो भी होगा कदम उठाना चाहे वो संसद से लेके सड़क तक संघर्ष करना हो, बीजेपी वो करके रहेगी। कैमरामैन सोमेंद्र के साथ सुमंत कुमार, APN दिल्ली।